नमस्कार दोस्तों, क्या हाल चाल, welcome back to my new video. तो आपने अक्सर यूट्यूब के ऊपर देखा होगा, जब एक शॉर्ट वीडियो क्रिएटर अपने चैनल के ऊपर शॉर्ट डालता है तो उसके अच्छे खासे व्यूज़ आ जाते हैं, इवन उसके सब्सक्राइबर भी बढ़ जाते हैं, उसको साथ ही साथ में प्ले बटन भी मिल जाता है। लेकिन वहीं पे अगर वही बंदा वापस से लॉन्ग वीडियोस अपलोड करता है तो ऐसे में उसका चैनल जो काफ़ी ज़्यादा डाउन हो जाता है और लॉन्ग वीडियोस में उसके व्यूज़ बिल्कुल भी नहीं आते हैं। तो दोस्तों ऐसा जो है ना वो यूट्यूब जानबूझ के आप लोगों के साथ करता है। और एक्चुअल में आज के इस वीडियो में मैं आपको बताऊँगा कि अगर आप एक शॉर्ट वीडियो क्रिएटर हैं तो कैसे आप शॉर्ट वीडियो के थ्रू अपने लॉन्ग वीडियोस में व्यूज़ ला सकते हैं। अब देखो, मेरे को बताने की ज़रूरत नहीं है, ऐसे आप स्क्रीनशॉट में देख ही सकते हो, बहुत सारे चैनल हैं जिनके शॉर्ट वीडियो डाल डाल के सब्सक्राइबर तो मिलियन में हो गए, बट अगर आप उनके लॉन्ग वीडियो पे व्यू देखेंगे तो बहुत ही कम है। अब देखो यहाँ पे ऐसा यूट्यूब आपके साथ क्यों करता है, इसको समझने के लिए सबसे पहले आपको ये समझना पड़ेगा कि एक लॉन्ग वीडियो और शॉर्ट वीडियो क्रिएटर के बीच में फ़र्क क्या है। दोस्तों आम सी बात है कि एक लॉन्ग वीडियो क्रिएटर जो वो अपनी वीडियो में बहुत ज़्यादा मेहनत करता है और एक जो शॉर्ट वीडियो क्रिएटर है उसे ज़्यादा टाइम या फिर उतनी ज़्यादा मेहनत नहीं लगती अगर लॉन्ग वीडियो के कंपैरिजन में बात करी जाए तो। क्योंकि देखो कुछ यूट्यूब पे क्रिएटर ऐसे भी हैं जिनकी वीडियो शूट होने में एक एक महीना लग जाता है, इवन तीन तीन चार चार महीने के बाद भी वीडियोज़ आती हैं। जैसे कि कुछ लोग वाइन्स बनाते हैं, बड़े बड़े क्रिएटर हैं अमित भड़ाना जैसे और बहुत से क्रिएटर्स, और वहीं पर कुछ लोग एक एक दिन में चार चार पाँच पाँच छः छः शॉर्ट जो वो आपके सामने पेल देते हैं। तो ऐसे में शॉर्ट वीडियो का एल्गोरिदम तो थोड़ा दोस्तों यूट्यूब ईजी रखता है कि वो जल्दी वायरल हो जाते हैं। वहीं पे लॉन्ग वीडियो का जो एल्गोरिदम है वो थोड़ा सा टफेस्ट होता है। आपकी वीडियो को अगर लोग जो अच्छी तरह से वॉच करें तभी आपकी वीडियो वायरल होती है, और अच्छी तरह से वॉच तभी करेंगे जब आप कंटेंट को बहुत सोच समझ के बनाएंगे, उसके ऊपर बहुत ज़्यादा मेहनत करेंगे। तो अब यूट्यूब क्या करता है ना कि एक्चुअल में देखो चैनल तो आपसे एक ही सब्सक्राइब करवाता है। अगर आप शॉर्ट वीडियो डाल रहे हो और लॉन्ग वीडियो भी उसी चैनल में डाल रहे हो तो जो आपके चैनल को शॉर्ट वीडियो देख के सब्सक्राइब किया होगा तो नेक्स्ट टाइम जब आप शॉर्ट डालेंगे ना तो उसे आपका शॉर्ट ही दिखेगा, ना कि लॉन्ग वीडियो। और ऊपर से अगर आपके चैनल को वो लॉन्ग वीडियो देख के सब्सक्राइब करा है तो वो आपकी नेक्स्ट लॉन्ग वीडियो भी देखेगा। कुछ इस तरह से यूट्यूब का एल्गोरिथम जो वो काम करता है। तो यूट्यूब यहाँ पे सिंपल तरीके से ये बात समझ आता है कि मैं सब्सक्राइबर दे दूंगा शेयर को। तो यूट्यूब यहाँ पे सिंपल तरीके से यह बात समझाना तो यूट्यूब सिंपल तरीके से दोस्तों यहाँ पे ये करता है कि जो शॉर्ट वीडियो क्रिएटर होते हैं उनको सब्सक्राइबर भी दे देता है और साथ ही साथ में उनको व्यूज़ भी दे देता है। बट जैसे लॉन्ग वीडियो की बात आती है तो वो वाला सेक्शन वो उनका डेड करके रख देता है। मतलब पर्टिकुलर आप इस बात को नॉर्मल इस बात से समझ सकते हैं कि चैनल तो एक ही सब्सक्राइब करते हैं लोग, कुछ लोग शॉर्ट देख के सब्सक्राइब करते हैं तो उन्हें शॉर्ट के ही नोटिफिकेशन मिलते हैं आगे, और कुछ लोग अगर आपका लॉन्ग वीडियो देख के सब्सक्राइब करते हैं तो उन्हें लॉन्ग में ही आपके सारे के सारे व्यूज़ जो भी देखने को मिलते हैं। अब सिंपल से मेथड से कहा जाए दोस्तों तो यहाँ पे ये बोल सकते हैं कि जो आपकी शॉर्ट वीडियो को देखकर आपके चैनल को सब्सक्राइब करेगा वो खाली आपके शॉर्ट वीडियो ही उसको रिकमेंड होंगे, आपकी लॉन्ग वीडियो नहीं। और जो आपकी लॉन्ग वीडियो को देख के आपके चैनल को सब्सक्राइब करेगा उसको लॉन्ग वीडियो ही आपकी रिकमेंड होंगी, क्योंकि ऐसा करना बहुत ज़रूरी है यूट्यूब के हिसाब से। नहीं तो आप सोचिए अगर दोनों चीज़ों को बराबर कर दिया जाए, अब शॉर्ट वीडियो क्रिएटर जो है मान के चलिए उसके एक मिलियन सब्सक्राइबर हो गए यूट्यूब के ऊपर, वो लॉन्ग वीडियो डाल रहा है उसमें भी मिलियन मिलियन व्यूज़ आ रहे हैं, तो ऐसे में तो वो खूब सारे पैसे भी कमा लेगा। क्योंकि आपको पता है कहीं ना कहीं अगर आपको पैसा अर्न करना है या फिर अपने नाम की एक ब्रांड वैल्यू बनानी है, अपनी फेस वैल्यू बनानी है, तो ऐसे में शॉर्ट वीडियो के कंपैरिजन में लॉन्ग वीडियो काफ़ी ज़्यादा हेल्पफुल होते हैं, लेकिन उनमें मेहनत भी ज़्यादा करनी पड़ती है। सो that's why कि यूट्यूब आप लोगों को दोस्तों बिल्कुल भी नोटिफिकेशन नहीं देता है। जैसे ही आप शॉर्ट वीडियो से आपकी वीडियोस वायरल होकर सब्सक्राइबर बढ़ रहे हैं उनको। तो उसके बाद में बहुत से लोगों का ये सवाल रहता है कि हमें अपने यूट्यूब चैनल के ऊपर शॉर्ट वीडियो अपलोड करने चाहिए और ऐसा हमें क्या करना चाहिए जिससे कि हम शॉर्ट वीडियो से अपलोड करें, साथ में हमारे लॉन्ग वीडियोज़ के ऊपर भी अच्छे खासे व्यूज़ आएँ। तो देखो दोस्तों, इसका सिंपल सा जवाब है कि आप अपनी कैटेगरी के रिलेटेड ही अपने शॉर्ट्स डालिए, तभी आपके व्यूज़ जो इंक्रीज़ होने के चांसेस हैं। अब मान के चलिए आपका चैनल व्लॉग का है और आप नाच के दिखा रहे हैं, तो आपका ही नाचने वाली वीडियो वायरल भी होगी, तो जो शॉर्ट आपके देख रहे थे वो आपसे हमेशा उम्मीद लगाए रखेंगे कि हम इस लड़की या लड़के को दोबारा से नाचते हुए देखेंगे। तो ऐसे में दोस्तों मान के चलो अब आप ब्लॉगर थे तो आपको क्या करना था, मिनी व्लॉग या फिर कुछ ऐसा शॉर्ट बनाना था जो कि व्लॉग के रिलेटेड हो, ताकि कल को अगर आपकी नोटिफिकेशन गलती से उस बंदे को दिख भी जाए तो उसके ऊपर भी क्लिक कर ले। अब यही होता है दोस्तों, आपको पता है कि कोई गलत शॉर्ट आपके चैनल के ऊपर अगर वायरल हो जाता है तो देखने को तो आपके मिलियन में सब्सक्राइबर आ जाएंगे, लेकिन व्यूज़ के नाम के ऊपर आपको कुछ भी देखने को नहीं मिलेगा। कुल मिला के सारे के सारे सब्सक्राइबर जो वो डेड सब्सक्राइबर होंगे। तो ऐसे में आप अपनी कैटेगरी के रिलेटेड ही वीडियोस डालिए। अगर आप टेक्निकल वीडियो बनाते हो तो आप शॉर्ट जो है उनमें भी टेक्निकल के रिलेटेड बताइए, बीच बीच में अपने चैनल का नाम वगैरह भी बताते रहिए, जिससे कि आपके व्यूज़ जो वो इंक्रीज़ हो सकते हैं। बाकी दोस्तों आप कमेंट करके बताना कि क्या ये यूट्यूब ने सही किया है कि चैनल तो एक लेकिन वो सब्सक्राइब दो वे से कराता है, एक लॉन्ग वीडियो को अलग वे से, शॉर्ट वीडियो वालों को अलग वे से, और उनको नोटिफिकेशन नहीं देता है। मेरे हिसाब से तो सही है, क्योंकि जो लॉन्ग वीडियो क्रिएटर है ना दोस्तों, कहीं ना कहीं उनके एफर्ट अगर बिल्कुल शॉर्ट वीडियो वाले उठा के ले गए तो फिर ऐसे में क्या फ़ायदा रहा। तो I hope दोस्तों आज का वीडियो आपको अच्छा लगा होगा। अच्छा लगा तो प्लीज़ वीडियो को लाइक एंड शेयर करना ना भूले और कमेंट में अपनी राय बताना बिल्कुल ना भूलें। आपसे फिर मुलाकात होगी अगली वीडियो में। भगवान का आपका समय शुभ हो। Take care and bye bye.